में देश की राजनीति पर सबसे बड़ी चर्चा, देश की दिशा और दशा। इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना नाम और पता हमें भेजिए। हमारा व्हाट्सएप नंबर नीचे दिए स्क्रीन पर स्क्रॉल हो रहा है।
नमस्कार, मैं रवीना MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं चाय की चौपाल। लोकसभा क्षेत्र के मतदाताओं का क्या है रुझान, यह जानने के लिए हमारी चाय की चौपाल की टीम पहुंची नवेगांव बांध। देखते हैं चाय की चौपाल की टीम की खबर नवेगांव बांध से।
नमस्कार, मैं नेहा मिश्रा, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE। हम अभी नवेगांव बांध के आज़ाद चौक पे है। यहाँ हमारी चाय की चौपाल की पूरी टीम मौजूद है। हम यहाँ पे देश की राजनीति पर जो लोकसभा के अभी चुनाव हो रहे हैं, जिसमें दो पक्ष के नेता खड़े हैं और दोनों दिग्गज है अपने अपने क्षेत्र में। इस तरह के नेताओं के अ, अ, नेताओं की छवि जो होती है वो मतदाताओं के बीच में किस तरह की होती है। जो सरकार सत्तर साल राज करी है इस देश पर, उसके बाद जो साल सा, जो सरकार पाँच साल से राज कर रही है इस देश पर, दोनों सरकारों के बीच का जो डिस्टेंस है, यानी जो डिफरेंस है, क्या है, किस तरह का है, दोनों में क्या समानताएं हैं, क्या विभिन्नताएं हैं, ये यहाँ के लोगों से हम जानने की कोशिश करेंगे। एक विकास के मुद्दे पर हम बात करेंगे कि विकास के नाम पर यहाँ पे लोगों से ज़्यादतियाँ की जा रही है या उस विकास के मद्देनज़र वाकई में विकास हो रहा है। लोग जो चुनाव प्रचार में, लोकसभा चुनाव के प्रचार में अपने अपने नेताओं की जो बढ़ाइयाँ बता रहे हैं, जो जुमलेबाजियाँ चल रही है, उसके बीच आज हम यहाँ पे चाय की चौपाल लगाए हुए खड़े हैं और हमारे पीछे यहाँ पे हमारे साथ कुछ लोग जुड़े हैं जो नवेगांव बांध से यहाँ के मूल रहिवासी है। उनसे जानते हैं कि उन लोगों की प्रतिक्रियाएं क्या है किसी भी नेता को लेकर, या फिर एक नेता कैसा होना चाहिए। एक छवि होती है लोगों की नज़र में कि एक नेता कैसा होना चाहिए, तो हम अब यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे कि हमारा नेता कैसा होना चाहिए जिसके पीछे संपूर्ण देश चलना चाहिए। अभी ग्यारह तारीख को इलेक्शन है, तो एक हमारा जो नेता होता है उसको लेकर हमारे मन में एक अपेक्षाएं होती है, तो आपको क्या लगता है किस तरह का नेता होना चाहिए?
हमारे को प्रफुल्ल पटेल भाई जैसा ही नेता होना चाहिए, जो गोंदिया भंडारा जिलों के बारे में सोचते हैं और वहाँ की जनता के बारे में भी सोच के वो कुछ न कुछ काम अच्छा करते गोंदिया भंडारा जिले के लिए। उन्होंने पिछले बार भेल कंपनी लाए थे, लेकिन ये दूसरी जब पार्टी आई तो उस काम को वहीं रोक दिया गया। और एक अदानी प्लांट उन्होंने जो चालू किए, जो अभी भी अच्छा चल रहा है।
वहाँ पे आपने अभी अदानी की बात की, इसलिए आपको इंटरप्ट करूँगी। वहाँ पे आपको पता है कितने हमारे विभाग के लोग हैं?
नहीं, हमें को इसके बारे में नॉलेज नहीं है।
तो मैं आपको बता दूं, वहाँ पे 20% भी लोग हमारे विभाग के नहीं हैं, तो ये एक डिफरेंस है। और दूसरी चीज़, जहाँ पे आपने भेल की बात की, तो भेल जब आया था तब उनकी सरकार थी, बट वो जब सरकार में नहीं थे उसके बावजूद वो राज्यसभा में सांसद थे। वो चाहते तो ये चीज़ चालू हो सकती थी।
देखिए, अगर काम कोई मैं करता हूँ और नाम उसका फ़ायदा अगर आपको मिलता है तो मैं क्यों करूँगा?
क्यों नहीं करेंगे? जब आप देश हित की बात करते हैं तो आपने अपना फ़ायदा सोचना ही नहीं चाहिए।
के नहीं, ये एक चांस रहता है। आज प्रधानमंत्री मोदी जी है तो उनका अधिकार है कुछ करने का देश में, हाँ। विपक्ष वाले का नहीं है।
हाँ, तो वो तो विकास कर ही रहे हैं।
जब सरकार मोदी जी की थी, नाना भाऊ पटोले जैसे खासदार बने, लोकप्रिय नेता, उन्होंने ये सब बातें उठाई वहाँ पर, लेकिन उन लोगों ने ना, नाना भाऊ पटोले की एक भी नहीं सुने।
पर सर, नाना भाऊ पटोले का एक रिकॉर्ड रहा है, वो जिस भी पार्टी में जाते हैं वहाँ वो जो पार्टी रहती है वो किसान विरोधी हो जाती है, ऐसा क्यों?
नहीं, वो आप जो बोल रहे हैं ना, ये टोटल गलत है, क्योंकि इस देश के अंदर में जिसके पीछे वोट है, जिसके पीछे जनता है, वही नेता होता है।
तो फिर आपको ऐसा क्यों लगता है? क्योंकि देखिए उन्नीस सौ अट्ठानवे में वो जीत कर आए नाना पटोले, उसके बाद उन्होंने कांग्रेस छोड़ी, उसके बाद वो वापस बीजेपी में आए। उन्होंने कांग्रेस इसलिए छोड़ी क्योंकि उस वक्त कांग्रेस उनका साथ नहीं दे रही थी कि वो किसानों के मुद्दे पे लड़ेंगे, फिर उन्होंने भाजपा ज्वाइन करी, फिर भाजपा उन्होंने इसलिए छोड़ी कि यहाँ पे मेरी बातें नहीं सुनी जा रही, इसलिए उन्होंने भाजपा छोड़ी। अब वो वापस कांग्रेस में ज्वाइन हुए हैं। तो ये एक दुविधा वाला प्रश्न है कि वो वापस कांग्रेस में ज्वाइन हुए इस मुद्दे को लेकर कि किसानों के बारे में नहीं सोचा जा रहा, तो वो बार बार किसानों के मुद्दे को लाकर पार्टी छोड़ते हैं फिर जुड़ते हैं। तो आपको क्या लगता है कांग्रेस एक बार छूट छोड़ दिया उन्होंने कांग्रेस को, अभी वापस वो कांग्रेस में जा रहे हैं, जिस कांग्रेस में उन, कांग्रेस ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनकी बात नहीं सुनी वो अब सुनेगी?
कैसा रहता है कि ये नेतागिरी के अंदर में जैसे जैसे आदमी ऊपर पहुंचता है वैसे उसका दबाव बढ़ता है। जब नाना भाऊ पटोले जिस वक्त आमदार थे तब उस समय वो एक छोटे मोटे खिलाड़ी
तो आपको ऐसा लगता है कि प्रफुल्ल पटेल का दबदबा नहीं है?
प्रफुल्ल भाई जी का दबदबा है, इसलिए
तो फिर आ, तो फिर जो यहाँ पे शक्कर का एक कारखाना है वो क्यों बंद हुआ?
शक्कर का कारखाना इसलिए बंद किया गया देवाड़ा कि जो भी काम हम अगर जनता के लिए कर रहे हैं, लेकिन जनता भी उसका सहकार्य भाई जी का करना चाहिए। अब हम लोगों को किसी चीज़ में उनको लगा कि नहीं मेरे को ध्यान देना है गोंदिया भंडारा जिले में, आगे भी अगर वो इलेक्शन हारते तो उनका लुकआउट है समाज सेवा करना या नहीं करना।
नहीं, ये फिर समाज सेवा नहीं हुई।
कैसे समाज सेवा करना नहीं करना, यानी नेताजी जी जो चुनाव लड़ रहे उनका काम है।
नहीं, ये समाज सेवा नहीं हुई सर, ये अपनी सेवा हुई।
लेकिन देखो, ये चुनाव के अंदर में समाज, जैसे अभी सर्जिकल स्ट्राइक हुआ तो उसको भारतीय जनता पार्टी पूरा अपना पक्ष ले रही है। अब उसके लिए आप मीडिया वाले दिखाते हैं कि मोदी जी के नेतृत्व में हुआ है।
तो ये जो नेतृत्व था, नेतृत्व तो था जो आप बोल रहे हैं मोदी सरकार के नेतृत्व में हुआ, तो मोदी सरकार से उन्हें जब पास हुआ कमेंट तभी ये हुआ।
देखिए, कमेंट पास हमेशा हुआ है, कारगिल युद्ध के टाइम में नहीं हुआ क्या?
बम्बई मुंबई हमला हुआ उस समय नहीं हुआ क्या? और आप जब इतनी
पर मुंबई हमले में जो कसाब को पकड़ा हुआ था, जो आ, हमला हुआ छब्बीस ग्यारह का, उसमें कसाब को पकड़ा हुआ था, वो कसाब को वहाँ वीआईपी ट्रीटमेंट दी जा रही थी, क्यों?
ये आप लोग मीडिया वाले इस चीज़ को बताते हो, वीआईपी ट्रीटमेंट क्या होती है? जेल जेल होती है, जेल।
नहीं सर, अभी भी जेल में इस तरह की दुविधाएं है या फिर बोल सकते हैं कि हमारी दुर्दशा है, हमारी गति है कि अब भी जेल में अगर आप जाते हैं तो आपको वहाँ मोबाइल फैसिलिटी अवेलेबल मिलेगी।
देखिए, ये हिंदुस्तान में हर आदमी बेईमान है, मोबाइल फैसिलिटी नहीं मिलती है। लेकिन मैं क्या बता रहा हूँ, आप मुझसे बात कर रहे हैं अभी।
मिलती है सर।
अगर वहाँ पे आप कांस्टेबल हो, वहाँ पे पुलिस वाले हो, आप अपने मोबाइल से मेरे को इस्तेमाल करते हो। मैं मैं हाँ आपका मोबाइल,
यानी आपका कहना ये है कि जो सहयोगी है वो भ्रष्ट है, तो आपके हिसाब से क्या करना चाहिए?
हाँ बोलो। देखिए, ये सब चीज़ें सुधरने वाली नहीं है, क्योंकि ये देश में हर एक चीज़ बिका हुआ है, भ्रष्टाचार है।
भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार।
और दूसरी बात, सर्जिकल स्ट्राइक की बात, पाकिस्तान की बात आप बाद में करिए। भारतीय जनता पार्टी से मेरा चैलेंज है, सबसे पहले आप अपना घर साफ कीजिए जो नक्सलवादी बढ़ा है। अब पाँच साल में कितने नक्सलवादियों को ख़त्म किया? अभी छत्तीसगढ़ में चार लोग मार दिए गए, कितने जवान शहीद हो रहे और आम आदमी शहीद हो रहे, उनके बारे में तो आप पाँच साल में उनको नहीं हटा सके। और पाकिस्तान से दूसरी मेरी रिक्वेस्ट है पूरे हिंदुस्तान से कि आपको एक फोटो मुझे दाऊद इब्राहिम का दिखाया जाए, जो आपके मीडिया में और टीवी में मैं उसका जवानी का फोटो देखता हूँ।
सर, तो आपको ऐसा लगता है कि ये नक्सलाइट का जो मुद्दा है ये पाकिस्तान मुद्दे से बहुत बड़ा है?
हाँ, बहुत बड़ा है ये।
क्यों ऐसा लगता है?
क्यों ऐसा लगता है कि आप जाके देखिए नक्सल क्षेत्रों में, जहाँ पर रोड नहीं, लोगों को इतनी परेशानी है, सात दिन नक्सल सप्ताह हुआ तो बंद रखना पड़ता है।
हमने गढ़चिरौली का अभी हमने गढ़चिरौली में चाय की चौपाल की थी, वो भी नक्सलाइट में आता है। बहुत ज़्यादा पैमाने पे वहाँ नक्सलाइट अटैक्स होते हैं। उसके बावजूद वहाँ के लोगों का कहना ऐसा है कि हमारा जो प्रदेश है वो बहुत गतिशीलता से विकास कर रहा है। क्यों?
देखिए, आपने बहुत ही अच्छा मुद्दा किया। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि विकास का जो मुद्दा है वो मुझे आप बताइए, विकास चीज चिड़िया का नाम है। विकास किसको बोलते हैं? रोजगार। जिस गढ़चिरौली और जिस गोंदिया जिले में आप खड़े हो, यहाँ से टोटल लेबर दस एरिया में जाते हैं बैंगलोर ट्रेन से कमाने के लिए।
क्यों जाते हैं कमाने के लिए?
यहाँ पर कोई काम नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कुछ बड़ी इंडस्ट्रीज है ही नहीं।
तो आपको क्यों काम नहीं है? तो आपको ऐसा लगता है कि सत्तर साल में सरकार काम करने में नाकाम रही?
सत्तर साल में सरकार ना काम करने में नाकाम नहीं रही, सरकार धीरे धीरे बढ़ रही है।
कितना साल लगेगा सर धीरे धीरे बढ़ने में?
लेकिन गोंदिया भंडारा जिले की जनता कभी भी प्रफुल्ल पटेल के साथ में एक साथ खड़ी नहीं रही कि जबकि छह आमदार सेट के हो।
सर सत्तर साल राज करने के बाद आप बोल रहे हैं कि सत्ता खड़ी नहीं, यानी मतदाता खड़े नहीं रहे, तो ये चीज यानी बैलेंस ही नहीं होती।
देखिए, नहीं, मतदाता जो है, जैसे कि किसी भी पार्टी में, जैसे शरद पवार साहब का एरिया है, जो अगर वहाँ नहीं गए तो भी वो चुन के आते हैं, बराबर है। इसी प्रकार जो गढ़ बनाया जाता है,
सर वो काम देखकर चुन के आते हैं ना?
काम तो देखिए, रोड नाली रास्ता, इससे कोई विकास नहीं है।
जब तक कि आप गढ़चिरौली में भी आप बात कर रहे हो, गढ़चिरौली में भी काम नहीं है। और मैं है ना नक्सल क्षेत्र में ही चलता हूँ, चिचगढ़, और मेरे को पूरा नक्सल एरिया के बारे में जानकारी है। अपने इधर सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि कोई उद्योग नहीं है।
तो एक आखिरी सवाल आपसे कि सत्तर साल का पाँच साल से आप क्या कंपैरिजन लगाएंगे?
हाँ, मैं ये देखना चाहता हूँ पाँच साल के अंदर में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, इसने छोटे-छोटे जो व्यापारी है, जैसे कि यहाँ पर ट्रैक्टर चलाने वाले हैं लोग, जिन्होंने किसान है ट्रैक्टर लिए, लेकिन खेती में एक महीने का काम रहता है, उसके बाद वो गिट्टी मुरुम रेती के काम करते हैं, लेकिन न तो रॉयल्टी होती है टाइम पर लीलाव, अभी मुरुम गिट्टी के रॉयल्टी बंद करके रख दी है, और ट्रैक्टर पे जिसने रेती लाया किस्त भरने के लिए नदी से, उस पर एक लाख दो हज़ार का फाइन कर दिया गया, और इस प्रकार कई लोगों की हालत ख़राब है।
चालान बनता है।
दूसरा, मैं एक ऑटो स्टेशन का अध्यक्ष हूँ, शिव शक्ति ऑटो यूनियन, तो ये मोटर व्हीकल में मेरे को बत्तीस साल हो चुके हैं, लेकिन जब से गडकरी साहब बने, ये हर साल बैठ के नया कानून लगाते हैं गाड़ियों पे, और उन गाड़ियों को उस कानून के हिसाब से बीस पच्चीस हज़ार रुपये खर्चा करना पड़ता है।
जी। जी।
और इन्होंने जो सबसे बड़ी चीज़ है इंश्योरेंस गाड़ी का, जो तीस परसेंट इन्होंने हर साल बढ़ाया तीन साल में। मेरे पास बस है काली पीली है, बस जब मैंने शोरूम से लिया तो उसका इंश्योरेंस सत्रह लाख की बस का इंश्योरेंस था तीस हज़ार पाँच सौ का, दूसरे साल उसका हो गया चालीस हज़ार का, जबकि उसको कम होना चाहिए, उसकी वैल्यूएशन कम हो रही है और इंश्योरेंस अभी पचपन हज़ार का है।
जी। चालीस हजार कम होना चाहिए, कम हो रही है। जी।
तो ये बताइए, अगर पाँच साल और गडकरी साहब रह गए तो जितने की हमारी बस है उतने का हमको इंश्योरेंस बनाना पड़ेगा।
इंश्योरेंस बनाना पड़ेगा।
हाँ।
जी जी जी।
हाँ,
तो अभी आप अपने नेता को किस तरह देखते हैं?
मैं अपने नेता मुझे मैं प्रफुल्ल पटेल के
एक सटीक नेता की जो परिभाषा है वो क्या होगी?
सटीक नेता बोले तो अभी इस वक्त इतना बड़ा प्रधानमंत्री कौन बनेगा देश का, इसके बारे में मेरे ख्याल से भारत में इस वक्त कोई नहीं बता सकता, क्योंकि जिस पार्टी के पास ज़्यादा सीट आएंगी या दस बारह प्रधानमंत्री बनने को तैयार है और वो उनकी किस्मत का फैसला होगा।
नहीं बता सकते।
लोकसभा चुनाव तो अच्छा होना चाहिए, होना चाहिए, क्योंकि ये संविधान का हक है। तो संविधान के अंदर में तो लोकसभा चुनाव तो होना ही चाहिए, एक अच्छी सरकार आना चाहिए। अभी साठ साल में जो हमारे देश में सरकार थी, हम देख रहे हैं कि ग्रामीण क्षेत्र के अंदर में, ग्रामीण क्षेत्र के विकास के अंदर में अभी जो बात चल रही थी, मेरे ये भाई ने बताया, अभी तक के जो राज किए हैं इन सरकारों की वो कमजोरी है कि जो उन्होंने देश के अपने सैनिकों को, अपने जवानों को इन्होंने मजबूत नहीं बनाए।
यानी मोदी सरकार सशक्त भारत बना रहा है,
बिल्कुल सशक्त भारत बना रहा है विश्व के अंदर में, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे देश के हित में और गांव के हित में भी, ग्रामीण से लेके बड़े देश शहर तक।
जहाँ पर लोग भारत को जानते नहीं थे वहाँ आप जगह जगह लोग
बिल्कुल उनको जगह मान रहे हैं, देश में नहीं विदेशों में मोदी की जय जयकार हो रही है। मैं ये नहीं करूंगा, पार्टी के हित में नहीं करूंगा, ऐसा पंतप्रधान देश में होना ये मेरा कहना है।
यानी पहले हमको स्कूल में पढ़ाया जाता था देश का प्रधानमंत्री ये है, आज पाँच साल के बच्चे को पूछे प्रधानमंत्री कौन है तो वो क्या बोलता है?
हमने हम हाँ हाँ मोदी बोलता है।
पाँच साल का बच्चा क्या बोलता है?
मोदी बोलता है।
क्यों बोलता है?
क्यों बोलता है? क्यों बोलता है? तो इसका उत्तर तो आपके ही पास है कि क्यों बोलता है कि मोदी कुछ कर रहा है, देश के हित में कर रहा है। मोदी का ना आगे है ना कोई पीछे है, पीछे है। इंदिरा जी के बारे में हम नहीं बोलेंगे, इंदिरा गांधी, स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी हमारे लिए बहुत श्रद्धा स्थान थी, बहुत शक्तिशाली थी, वो शक्तिशाली थी। बांग्लादेश के टाइम में उन्होंने बहुत ताकत दिखाई थी, वैसे पंतप्रधान होना इंदिरा गांधी जैसे, लेकिन उनकी पीढ़ियां भी वैसी पंतप्रधान बनेंगी ये हमने भी सोचे थे, लेकिन कोई गारंटी नहीं, हमको दिख नहीं रही गारंटी।
इसकी गारंटी नहीं,
अभी जो अभी जो पंतप्रधान देश में बने, इनका हमने काम देखे, कुछ नहीं, परिवर्तन नहीं। अब तो प्रशासन चलाने के लिए रूल एंड रेगुलेशन तो रखना पड़ेगा भैया। हम हम बोलेंगे कि हम जंगल से लकड़ी लाते हैं, हमको गार्ड पकड़ते हैं, ये कोई हमारी शिकायत हो गई क्या? पर्यावरण तो रखना है, पर्यावरण रखना है, इसलिए जंगल बचाना है।
नहीं नहीं
हम नदी से बालू उठाएंगे तो बालू से बालू पे रॉयल्टी तो सरकार लगाएंगी, नहीं तो नहीं तो, तो यहाँ सीधे सीधे चोरी का मामला बन जाएगा।
लगाएंगे, सीधे सीधे चोरी कर रहे हैं आप,
फिर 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 क्या होगा?
जब देश के अंदर के लोग चोरी करेंगे तो हम क्या करेंगे?
क्या करेंगे? देश हम हम ही देश, हमारा ही देश, हम चोरी करेंगे, हम चिल्लाएंगे नेता के ऊपर। नेता तो रोड रोड रेगुलेशन बनाएंगे, रोड रेगुलेशन बनाना उनका काम ही है, इनके लिए हमने भेजे हैं।
यानी इसके पीछे ये एक चीज हो सकती है कि कम अगर चालान रखते हैं तो ये प्रबल हो जाते हैं लोग, पाँच सौ रुपए देकर तो छूट जाते हैं।
प्रबल नहीं, उन इनको तो डेयरिंग बढ़ेंगी जी।
हाँ, तो वही कम चालान होने से डेयरिंग बढ़ जाती है,
भाई पचास हजार का माल लाएंगे, दस हजार भर देंगे तो हमारा क्या होता है?
इसलिए वो चालान की रकम बढ़ा दी गई।
चालान की रकम इसलिए बढ़ा दी गई कि भाई इस पे कोई आड़ा हो जाए, भाई इस, इसको ब्रेक लगे, इस
हाँ, यानी अगर तुम पे तुम चालीस चालीस की अगर चोरी करते हो तो चौवालीस आपको चालान भरना है,
बिल्कुल बिल्कुल भरना है।
तो ये कहीं गलत नहीं है।
ये ये कोई गलत नहीं है, ये मेरा कहना है, ये कोई गलत नहीं। ट्रैक्टर मेरा रहे चाहे कार मेरी रहे, अभी थर्ड पार्टी इंश्योरेंस है वो तो भरना है। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस हमारी गाड़ी है, हमारे गाड़ी से तीन लोग मरते हैं, कौन जिम्मेदार रहेगा? हम तो भर नहीं सकते, हम तो गरीब आदमी हैं, हम गाड़ी चला रहे। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस रहेंगे तो इंश्योरेंस कंपनी भर के देंगे। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस बराबर है, ये सरकार की नीति बराबर है। इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, जो भी संविधान बना है हमारे लिए, संविधान ऐसा बना है चोरी के लिए शिक्षा है। अब तुम कितना साल के रखते हो ये तुम्हारे राज्य सरकार और लोकसभा के अंदर में वो जो होगा, राज्यसभा में और लोकसभा में जो होगा वो ठहराया जाएगा, पारित होगा। संविधान को चेंज नहीं करना नहीं है।
नहीं, नहीं, बहुमत से होगा।
संविधान तो चोरी के लिए बहुमत से होगा।
जी जी
संविधान के लिए चोरी है, शिक्षा के लिए चोरी है, चोरी की है तुम तुमको शिक्षा है, अब वो कितने साल की देना है वो उनका काम है।
जी,
वो दोन सभागृह का है।
उनका काम है। तो सर एक आखिरी सवाल लेकर खत्म करूंगी, आपका नेता कैसा होना चाहिए?
बोल, बिल्कुल बोलिए। नेता बिल्कुल देश के विकास हित में और ग्रामीण जनता के हित में, हमारे नौजवानों को उत्साह देने वाला, उनकी प्रगति के ओर चलने वाला वो नेता होना चाहिए।
तो किसकी सरकार?
किसकी सरकार? बीजेपी की सरकार होना।
धन्यवाद।
काय माझं पूर्ण नाव रेवचंद सहारे, नवेगाव बांध. मी सामाजिक कार्यकर्ता आहे. आपल्याला आपल्या देशाचं म्हणा किंवा राज्यांचं अं, एक अ, सरकार मजबूत सरकार पाहिजे आणि सर्वसामान्य माणसाला घेऊन चालणारे आणि जी आमची बेरोजगारी वाढलेली आहे, आमचे सुशिक्षित बेरोजगार आहेत, यांना यांच्या हाताला काम भेटलं पाहिजे, यांना मजुरी भेटलं पाहिजे. आणि नरेंद्र मोदींचे जे विकास कामाला गती दिली आहे ते एक बरोबर आहे, चुकीचं नाही आहे. आणि त्यांचं जे आहे सबका साथ सबका विकास, तर त्या पद्धतीने जसं आम्हाला लोकांना पाहिजे होतं की आम्हाला जे नोकऱ्या भरत्या बंद आहे,
हा, ते भरत्या का बरं बंद आहे? कारण की कामच नाही होऊन राहिलं तर भरत्या कुठनं सुरू होणार आहे? आता विकास झालेला तर ऑटोमॅटिक नोकऱ्या जनरेट होतील.
जसं आता आमचं एक हे भेलचं काहीतरी एक, अ, इथं, अ, भंडाऱ्यापासून तर लाखनी ते बंद आहे. सुरुवातीला, अ, आपले, अ, मान माननीय प्रफुल्लभाई पटेल यांनी सुरू केलं होतं, पण ते खासदार असताना आता लोकसभेवर ते राज्यसभेवर आहेत, तर त्यांनी ते काय करायला पाहिजे होतं की ते विकास कामाला गती द्यायला पाहिजे.
त्याच्यानंतर पुन्हा दीड वर्षाची सरकार आली होती, अ, यांची काँग्रेसची तेरा महिन्यात, तेव्हाही ते करू शकत होते, त्यांना सुरू करायचं होतं तर.
का? तर ह्या ज्या काय काय ज्या कंपन्या आहेत ह्या कंपन्या बंद व्हायला नको पाहिजे किंवा लोकांना रोजगार भेटायला पाहिजे.
कारण की ती जी कंपनी अजून सुरू झाली नाही, तिथे, अ, कास्तकारांची जागा गेलेली.
बरोबर बरोबर. तर ज्या शेतकऱ्यांची जी शेती केली आहे त्यांना सरकारने त्याचा बेनिफिट द्यावा आणि सुरळीत ते कंपन्या सुरू करावा. कंपन्या सुरू झाल्या तर आमच्या आमच्या पोरांना रोजगार भेटेल.
यानी ये विकास के नाम पे राजनीतिकीकरण नहीं होना चाहिए.
हो, कुठे कोणत्याही पक्ष असो, भारतीय जनता पार्टी असो, राष्ट्रवादी काँग्रेस असो, काँग्रेस असो, कोणत्याही पक्षाला असो, पण त्या पक्षाने, अ, देशासाठी चांगलं कामं करावं अशी आमची अपेक्षा राहतात.
तर आपला नेता कसा असायला पाहिजे?
आमचा ने म्हणजे आमच्या देशाला नेता एक सक्षम, अ, निस्वार्थी आणि त्याला का म्हणून आपण पारदर्शक आणि नो भ्रष्टाचार अशा पद्धतीचं सरकार असायला पाहिजे.
धन्यवाद.
आपल्या देशामध्ये अजून बॉम्बस्फोट झालेला नाही, कुठेही बॉम्बस्फोटाचा हल्ला नाही, कोणताही बीजेपीचा नेता अजून भ्रष्टाचाराच्या याच्या चाकोरीमध्ये आलेला नाही, अजून नाही.
हो, पाच वर्षात नाही.
आता लोक यांनी, यांनी काही म्हणावं ते म-, ते मत, ते माझं मत नाही, परंतु सुप्रीम कोर्टानं सुद्धा राफेल, राफेल प्रकरणी पूर्ण क्लीन चिट दिलेली आहे सुप्रीम कोर्टानं, याचे सुप्रीम म्हणून आपण ज्याला मानतो, त्यामुळे भ्रष्टाचाराचा प्रश्न जो या ठिकाणी उद्भवत नाही. आम्हाला कधी कधी असं वाटते हे किसानांचे जे हित आहे, किसानांच्या जे गोष्टी करत आहेत, आज किसानांचे नेते म्हणतात किसानांसाठी हे पार्टी सोडली आहे काही नेत्यांनी, मी नाव घेणार नाही त्यांचं, पण ते त्यांनी जे किसानी सोडलेली आहे या न- आमच्या नवेगाव बांध परिसरामध्ये एक या ठिकाणी झाशीनगर लिफ्ट योजना आहे.
पण ते स्वतः किसानी नाही करू शकत.
या ठिकाणी ते दहा साल विधायक राहिलेले लोक, दहा साल विधायक राहिलेले लोक बटन मारून पाणी नाही देऊ शकले इथल्या किसानांना. ते किसानांच्या हितमध्ये काय करणार आहेत? आणि किसानांच्या हितसाठी त्यांनी जर म्हटलं असेल की मी हे पार्टी सोडली, तर त्यांनी किसानाच्या हितमध्ये कोणते मुद्दे मांडले?
पर पार्टी छोड़ने के बाद वापस उसी पार्टी में ज्वाइन करके किसानों की समस्या थोड़ी हल होने वाली है।
नहीं, कुछ नहीं ना, यही तो मैं बोल रहा हूँ ना, ये ये क्या चाहते हैं? ये ये राजनीति अपने कुर्सी के लिए ही सब कर रहे हैं, ऐसा मेरे को लग रहा है।
जी, ये सिर्फ राजनीतिकीकरण हो रहा है।
ये
अ, सीधा साफ बोला जाए तो जनता को प्रलोभन दिया जा रहा है,
को जनता का कोई हित नहीं है इनके पास में, बिल्कुल कठपुतली बनाया जा रहा है।
सिर्फ कठपुतलियां बनाया जा रहा है।
यहाँ पे हमारे द-, हमारे यह साल में दस साल यहाँ पे विधायक रहे, मैं आरोप नहीं कर रहा हूँ, मैं उनके सामने भी बोल, बोल सकता हूँ कि भाई तुमने दस साल में तुमने क्या किया हमारे लिए? अरे हमारे किसानों के लिए कि ये योजना थी वो तो बटन मार के चालू नहीं किए, हमको सिंचाई का पानी नहीं दे पाए, और तुम अभी पाँच साल के मोदी सरकार के ऊपर खापर फोड़ रहे हो। फिर भी हमारे जो अभी के विधायक है इन्होंने इतना ट्राई करके इतना फंड दे के चौदह करोड़ की योजना मेरे ख्याल से एक सौ चौंतीस करोड़ पे पहुंच गई, वो एक्टेशन देते हुए देते हुए। तो ये, ये कहाँ का विकास है? ये
तो आपको क्या लगता है अगले पाँच साल किसके?
अगले पाँच साल तो बीजेपी के आना है और लाना चाहिए ये देश के नौजवानों ने, ये मेरी इनको रिक्वेस्ट है।
धन्यवाद सर।
यह है लोकसभा क्षेत्र के जनता का हाल, किस करवट बैठ पाएगा इसके नतीजे आने पर ही पता चलेगा। तब तक के लिए देखते रहिए MNS NEWS LIVE। MNS NEWS LIVE की खबर देखने के लिए एमएनएस हिंदी ऐप आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।